असलाम अलेकुम viewers कैसे हैं आप लोग खेरिये से हैं इस वीडियो में मैं आपको प्रोडुक्त के ओपर deal and timer configure करने का तरीका समझाऊँगा deal timer configure करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी respective product को open करना है हम जाते हैं प्रोडुक्त के अंदर view products के अंदर view products के अंदर आपको प्रोडुक्त करने के बार हम इसको स्क्रोल डाउन करेंगे स्क्रोल डाउन करेंगे तो सबसे एंड में राइट में कॉप्शन है deal limited time offer इसको हम करने से पहले एक चीज समझते हैं कि अगर आपको इस प्रोडुक्त को deal mark करने है तो अगर वो दो दिन के लिए deal mark की गई है तो दो दिन के बार आपको उस पे से उसको deal timer पे से unmark करना होगा क्योंकि जब deal timer आपका end होता है तो वो product आपका हाइड हो जाता है website से तो हम एक बार इसको configure करके दिखाते कि किस तरीके से यह functionality चलती है deal timer पर आके हम deal timer पर आजाएंगे डील के आके यस पर चेक लगाएंगे start rate हम बुलते है बारा sorry start rate है दो नवंबर और time है हमारा भी 8 वज़ रहे तो हम 8 वज़े से रखते हैं और यह है चार्ड नवंबर तक चलेगा और इसका time होगा बारा भी आता है deal timer की यह basic से configuration करके आप नीचे safe पर क्लिक करेंगे सेफ पी जब आप क्लिक करेंगे तो यह लोड करेगा लोड करके message देगा सेफ सक्सेस्फुली टॉप पर आके view product on store पर क्लिक करेंगे तो आपको यह आपने जो product add कि यह पर deal timer आनश हो जाएगा अच्छा अब आप कहने के यार इस पर तो deal timer नहीं आने की वज़ाए यह है कि यह settings में से बंद होगा settings में जाएंगे settings में हम जाके product display settings में जाएंगे product display settings में scroll down करेंगे आप और यहां पर deal timer का option होनेगे deal timer का option है आपने सब पर check लगा देने सब पर check लगाने के बाद scroll down करके save पर click करेंगे save हो जाएगा तो अपनी product page पर आएगे और इसको refresh करेंगे जब आप इसको refresh करेंगे तो आपके deal timer नहीं शुरू हो जाएगा ठीक है हम home page पर भी इस product को देख लेंगे किस तरीके से deal timer आपका view हो आ रहा है home page पर आप इसको scroll down करेंगे नीचे आपकी product यह left पर आ रही है और इस पर deal timer भी आ रहा है आपका यह CSS की वज़ास से overlap कर रहे है तो यह आप अगर store में ऐसा कोई issue आ रहा हो तो आप webex के admin से रापता कर सकते है हम product को open करते है open करके इस product level के ओपर यह चीज़ देख लेते है ठीक है इस पर limited time offer चल रहा है one day 15 hours और 25 minutes 59 seconds ठीक है sir thank you very much अलाहाफिस